नमस्कार, मैं विकास कुमार, सहायक आचार्य, राजकीय पीजी महाविद्यालय झुंझुनू। आज का हमारा टॉपिक है भारत की मानव प्रजातियां। भारतीय उपमहाद्वीप को विभिन्न मानव प्रजातियों का सम्मिश्रण कहा जाता है। विभिन्न क्षेत्रों से आकर विश्व की कई प्रजातियां यहाँ निवास करने लग गई और वर्तमान में ये लोग भारत के स्थायी निवासी बन गए। खोजों के दौरान मिले पाषाण, औजार और जीवाश्म विज्ञान और जलवायु खोजों के आधार पर स्पष्ट हुआ कि पूर्वजों का उद्गम स्थल भारत में शिवालिक प्रदेश भी रहा है। <clears throat> भारत में विभिन्न आदिवासी प्रजातियों के आगमन प्रागैतिहासिक काल में उत्तर पश्चिम में स्थित पहाड़ी दर्रों से हुआ। बाद में आने वाली प्रजातियों के लोगों ने लोगों ने पहले आई प्रजातियों के लोगों को दुर्गम वनीय पहाड़ी क्षेत्रों की ओर धकेल दिया। भारत की मानव प्रजातियों के वर्गीकरण की अगर बात की जाए तो इनका वर्गीकरण स्पष्ट करना एक जटिल समस्या है। फिर भी विभिन्न मानकों के आधार पर रिस्ले, हेडन और बी एस गुहा जैसे मानव विज्ञानियों ने इनको वर्गीकृत करने का प्रयास किया है। पहला वर्गीकरण है रिस्ले का वर्गीकरण। सन अट्टी नाइन्टी में रिस्ले ने नवासी मानव समूह के कद, सिर और नाक की माप के संक्षिप्त विवरण जनरल ऑफ एंथ्रोपोलॉजिकल इंस्टीट्यूट में प्रकाशित कराए और 1901 में भारतीय प्रजातियों का सर्वप्रथम वर्गीकरण सर हर्बर्ट रिस्ले ने ही किया था और कुल सात भागों में इन्होंने वर्गीकृत किया। पहला है इंडो आर्यन, जो कि पंजाब, राजस्थान, उत्तर प्रदेश और जम्मू कश्मीर में पाए जाते हैं। इनका कद लंबा, त्वचा गौरवर्णी, आँख काली, कपाल दीर्घ कपालीय होता है। द्रविडियन, यह प्रजाति भारत के दक्षिणी भाग में तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, छोटा नागपुर का पठार और मध्य प्रदेश के दक्षिणी भाग में निवास करती है। तीसरा है मंगोलाइड, ये भारत के उत्तरी पर्वतीय क्षेत्र में हिमालय प्रदेश और असम राज्य में पाई जाती है। चौथा है आर्य द्रविडियन, इस प्रजाति की उत्पत्ति द्रविड़ और आर्य प्रजातियों के मिश्रण से हुई है। बिहार और उत्तर प्रदेश के सीमित भागों में ये निवास करते हैं। मंगोलो द्रविडियन, <clears throat> ये मंगोल और द्रविड़ प्रजातियों के मिश्रण से बने हैं। इस प्रजाति के लोग भारत के पूर्वी भाग में उड़ीसा और पश्चिम बंगाल में पाए जाते हैं। साइथो द्रविडियन, इस प्रजाति के लोग भारत में केरल, सौराष्ट्र, गुजरात, कच्छ आदि भागों में निवास करते हैं। इनकी उत्पत्ति द्रविड़ और साइथो प्रजाति के मिश्रण से हुई है। तुर्की और ईरानी, रिजले ने भारतीय प्रजातियों का वर्गीकरण केवल भाषा के आधार पर किया है। भारत के दक्षिण भाग में कहीं कहीं निग्रेटो प्रजाति भी पाई जाती है।
रिजले ने वर्गीकरण शारीरिक लक्षणों पर आधारित न होकर भाषाओं भाषाओं पर आधारित है तथा कुछ प्रजातियों को छोड़ भी दिया जाए, छोड़, इन्होंने छोड़ भी दिया, अतः इनका वर्गीकरण पूर्ण रूप से नहीं माना जा सकता है। फिर भी रिसले का वर्गीकरण भारत में प्रजातियों के वर्गीकरण का प्रथम प्रयास माना जा सकता है। दूसरा है हेडन का वर्गीकरण। हेडन ने भारतीय प्रजातियों के मिश्रण वर्गीकरण भौगोलिक विशेषताओं के आधार पर किया। उसने मानव के शारीरिक लक्षणों को अपने वर्गीकरण में कम महत्व दिया। उन्होंने तीन भौगोलिक क्षेत्रों में विभाजित किया। पहला है हिमालय पर्वतीय प्रदेश की प्रजातियां, जिसमें भारतीय आर्यन हैं जो कि पंजाब में निवास करते हैं, हिमाचल प्रदेश की कुल्ली घाट, कुल्लू घाटी में भी निवास करते हैं। मंगोलाइड उत्तरी और उत्तरी पूर्वी पहाड़ी क्षेत्रों में जो भूटिया हैं, सुरमी हैं, गोरखा हैं आदि इसी में है। तीसरा है सिंधु गंगा के मैदान की प्रजातियां, <clears throat> सॉरी दूस, हाँ दूसरा है। और फिर इसमें है इंडो अफगान। इंडो अफगान में हिमाचल प्रदेश की शिवालिक पहाड़ियाँ, कश्मीर घाटी, राजस्थान और पंजाब में जाट गुजर जातियाँ। और तीसरा है दक्षिणी भारतीय क्षेत्र में निवास करने वाली प्रजातियाँ, जिसमें निग्रिटो जो कि दक्षिण भाग में निवास करती हैं, पूर्वी द्रा, द्राविडियन कम छोटे कम घुंघराले बालों वाले संथाल, कंडार, कुरुम्बा, इरुला, कन्निकार, भील और मुंडा आदि जाति के लोग। द्राविडियन तमिलनाडु के ब्राह्मण और मालाबार कोचिन में निवास करने वाले। दक्षिणी चौड़े सिर वाले प्रजाति भारत के दक्षिणी भाग में अर्काट से तिरुनेलवेली तक फैले पानियान और परावा जाति के लोग। अंतिम है पश्चिमी चौड़े सिर वाली प्रजाति, जिसमें गुजरात से केरल तक नागर, ब्राह्मण, मराठा आदि जाति के लोग सम्मिलित किए जाते हैं। अंतिम वर्गीकरण है एक्सटेंड का वर्गीकरण। वॉन एक्सटेंड ने भारत के विभिन्न क्षेत्रों में मानव वैज्ञानिक संरक्षण कर उन्नीस सौ उनतीस में भारत की भौतिक और सांस्कृतिक तथ्यों के आधार पर भारतीय प्रजातियों का वर्गीकरण किया। एक्सटेंड ने चार प्रमुख और छह उप प्रकारों में इन्हें विभाजित किया। पहला है प्राचीन भारतीय, जिसमें गोंडिड है, गोंड और पिरजा, और मालिड है, छोटे कद वाले हैं, घुंघराले हैं, वेदा जाति के लोग हैं। काले भारतीय, जिसमें दक्षिण मेलानिड है, भारत के दक्षिण भाग में मैदानी भाग के काले रंग के चनादी लोग के चनादी लोग जाति के लोग हैं। कोलिड है, दक्षिणी भारत के वनीय क्षेत्र में काले भूरे रंग और छोटे कद के संथाल और मुंडा जाति के लोग हैं। और तृतीय वर्गीकरण है, तृतीय वर्ग है नवीन भारतीय, जो कि विकसित और खुले भागों में, मैदानी भागों में निवास करते हैं, जिसमें छरहरे नवीन भारतीय हैं। इस प्रजाति के जो लोग हैं वो त्वचा जिनकी भूरी होती है, नाक पतली, बड़े नेत्र और सुंदर होते हैं। उत्तरी नवीन भारतीय, इनकी त्वचा का रंग हल्का भूरापन लिए होता है। टोडा और राजपूत जाति के लोग हैं। पूरा मंगोल प्रजाति और भारत, जिसमें भारतीय पलायन जाति के लोग सम्मिलित किए जाते हैं। आज हमने तीन मानव विज्ञानी के वर्गीकरण के बारे में अध्ययन किया। कल मानव प्रजातियों के दो नए वर्गीकरण के साथ मिलेंगे। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।